हेलो दोस्तो तो आप सबको बता दूँ कि ODI World Cup 2030 में सबसे थेस सतक ODI World Cup के हिस्ट्री का लगा दिये है एडन मार्करम ने गैस तो आपको बता दूँ आज का मैं South Africa vs Sri Lanka के बीच ODI World Cup 2030 का चौठा मैच खिला जाता और इस मैच में एडन मार्करम ने मातर 49 गंदों में सांदा और सौरण बनाई इससे पहले 50-51 गंदों में सतक लगा थे लेकिन एडन मार्करम ने हिस्ट्री में सबसे थेस सतक लगा दिये हैं ODI World Cup का गाइस तो आपको बता दूँ कि इस मैच में स्रिरलंका के पक्च में स्रीलंका के पक्च में स्रीलंका के तरफ से बाकी बात साज़े मैच में dominate की एं साउथ अफ्रिका capable इस तरसे बल्लेवाजी किया वह खुला statement किसी लिए वर्ड कव खेलने नहीं आएं बलकि managed one जीतने आergिस तरह गेंदवाजी जिस तरह की बल्लेवाजी किय हो देखने लाइक यह आपके बता तो कि जुन्होंने मात्र 84 गंदों में सांधार साउड़न के सतक जरा और वांडर डसन भी सांधार सतक जरा उन्होंने 10 गंदों के सामना करते विए 108 रंड बना है पहला विकर साउट अप्रिका का बहुत जल्दी गे रहा और उसके बाद इन दोनों ने जो पिटाई किये होगा स्र पचास गंदों में एबी डिविलियर्स के नाम ता जिन्होंने वर्ल्ड कॉप में सतक लगाया थे पचास गंदों में और यह रिकोड आप एडन मार्करम के नाम आ किया गाइस तो इस तरह से छोटे-छोटे नोग खेले हैं जो कि 20 गंदों में 32 रोनों के स्थांदार पार इससे पहले यह रिकोड अस्ट्रिया के नाम ता जिन्होंने नेधर लेंड एक लाप 470 रोन बनाया थे गैस तो यह भी एक रिकोड बना दिया कि 428 रोन पचास सोबर में बना दिया ODI World Cup में इससे पहले वह उजा करना मां साउथ अपरिका तीन बार दोड़ा चुके 400 रोन गैस तो आपको बता जिस तर से बल्लेवाजी वह देखने लाइक था किसी भी टीम के लिए खुला स्टेटमेंट दे दिया इन्हों कि मैं यहां जीतने आया हो खेलने नहीं परके खेलवार किया स्रिलंका एक जेंदवाजों के साथ खास करके मतिसा पथिराना और विला ला करेंगे और जिस तरह से बल्लेवाजी की हैं यह सारे टीम को चिनौती पेस कर दें कि आप हमसे भी डढ़के रहेगा हम यहां खेलने नहीं बल्कि जीतने हैं वर्ल्ड कॉप और जीत करके जाएंगे बहले किसमा साथ दे यह लेकिन खुला स्टेटमेंट उस टीम के तरफ स जो कि बॉल पढ़कर के अंदर आयो सीधा बीकेट पखेर दिये तो यह दू गेंदबाज हो बल्लेवाजी पक्षों बहुत ही अच्छे पक्ष है गाइस तो आपको बताजिए स्रिलंका के तरफ से बल्लेवाजी करना है कुसल मेंडिस जो कि पूरे स्रिलंका के पक्ष में कुसल मेंडिस जो कि बहुत ही अच्छे बल्लेवाजी कर रहे थे उन्हों ने मात्र 22 गेंदों में 76 और उनकी सान्दार पाड़ी ने जिसके वजाए से स्रिलंका भी पहुंचे की 326 लगों अगर 380 रहते तो चेस करने के गार पर दे लेकिन स्रेलंका मातर 45 उपर लगवाग खेले और इसमें 326 बना दिया है और इसके तरफ से जो बॉलिंग कर रहते हैं यह फिर डिवाटन जेराल्ड कोट्जी हो दोनों ने स्टानदार गेंदबाजी किया एक ने तो 95 में खाया है तो दूसरी दाफ दे और शर्रों दिया है नौ अबर में और तीम बिकेट अपने नाम के जेराल्ड कोट्जी डिवीज दोनों ने गेंदबाजी बहुत ही सब दूसरी देखने लाइक होता है वह जिस तरह से फिल्ण कराएं सिर्फ किसमत खड़ाप होती है इसके वर्ड़क और उसमें बाड़ी सोना लाजमी होता है गैस तो आपको सब्सक्रार के बालेवाजी करने वहाँ क्या ऐसे ही बल्लेवाजी करेंगे पूरा टूनामेंट क्योंकि आज का फिस तो खेर एकदम रोड बना हुआ था रोड टाइप का था जिस पर कैसे भी मारो छक्का चववा जाता ही था और जिसके विए से बॉलर से ले करके जितने भी बॉलर बल्लेबाजी करना है वो सब ने बहुत ही अच्छे से पीक अप किया किसी भी गेंदव सब्सक्राइब करेंगे और साथ में सामने वाले टीम को डराएगी बल्लेबाजी लाइनफ है या गेंदवाजी लाइनफ है और या मीडिल ओडर में बल्लेबाजी देख सकते हैं सब जगह भड़ा पुड़ा और सब इन फॉर्म है कोई आउट फॉर्म में नहीं चाहिए वो हैंडी क्लास नहीं हो डेविड मिलोर या आप मारको यंसनों बै बाता सकते हैं कि साॉद अपलिका क्या स साल वर्ड का सेमीनल खेलेगी तरह से खेल लगी कैस तो आप कोमेंट करके बता सकते हैं इतना ही धन्यवाद